नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर 12 पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी और आज के इस सेशन में क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो निश्चित तौर पर जिसके प्रति आपकी दिलचस्पी होगी, और ये टॉपिक सब्जेक्ट है Fine Arts और इसके अंतर्गत आधुनिक भारतीय कला के बारे में चैप्टर आज पढ़ेंगे। और ये जो लेसन है इसे पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए आपके और बेहतर ढंग से इसकी समझ डेवलप हो, इसके लिए हमारे साथ एक्सपर्ट जुड़ चुके हैं। उनका परिचय आपके साथ करवा दें। नेहा वर्मा हैं जो कि मैनेजर हैं मानव रचना यूनिवर्सिटी में। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you sir, thank you so much.
और हमारे साथ इंटरप्रेटर के तौर पर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर मधु को, जो आज के सत्र को साइन लैंग्वेज के माध्यम से स्पेशली एबल्ड बच्चों को, यानी विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को इस इंक्लूसिव सेशन में इस पाठ को, इस सत्र को बताएंगी, समझाएंगी। हम आगे बढ़ें और सत्र की शुरुआत करने के लिए मैम से आग्रह करें। उससे पहले आपको बता दें कि आप डीटीएच पर ई विद्या चैनल नंबर 12 पर तो ये कार्यक्रम आप देख ही रहे हैं, साथ ही साथ आप हमारा सत्र देख रहे हैं यूट्यूब पर NCERT official, और यहाँ पर चैट बॉक्स में आप अपनी तरफ से कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं या कोई प्रतिक्रिया है इस प्रोग्राम के संबंध में, इस सेशन के संबंध में, आप हमें लिख सकते हैं। और फ़ोन नंबर के ज़रिए, ईमेल एड्रेस के ज़रिए भी आप पहुंच सकते हैं। फ़ोन नंबर आप नोट कर सकते हैं double eight double zero double four zero double five nine आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। और ईमेल एड्रेस है D T H dot class twelve at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से लगातार हमारे साथ संपर्क में रहिए, बने रहिए इस लाइव सेशन में और समझिए भारतीय, आधुनिक भारतीय कला के बारे में। और क्योंकि शब्द जुड़ा हुआ है आधुनिक, तो कई बार आधुनिकता से हम बीसवीं सदी या इक्कीसवीं सदी को समझने लगते हैं। आधुनिक भारतीय कला के बारे में किस दौर को माना जाता है, किस दौर की कला को इस दायरे में रखा जाता है, सबसे पहला प्रश्न मैं मैम से यही करना चाहूँगा।
जी सर।
जी।
तो अ, सर ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका कि किस समय से ये माना जाता है। सर कला हमारे यहाँ इनिशियली स्टार्टिंग से ही रही है, ब्रिटिश टाइम से इनफैक्ट ये रहा है। और जब ब्रिटिश हमारे यहाँ पर आए हुए थे तो उनका मानना ये था कि जो हम हिंदुस्तानी हैं वो इंडियन आर्ट फॉर्म को बहुत अच्छे से डिपिक्ट नहीं कर सकते, रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, नहीं दर्शा सकते। क्योंकि उनका मानना ये था क्योंकि हम लोग एजुकेशन वाइज शायद थोड़े से पिछड़े हैं उनसे, तो वो ये मान के चलते थे कि हम लोग आर्ट में भी उतना अच्छा नहीं कर सकते। और इसी को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने तीन स्कूल्स खोले थे, स्कूल्स ऑफ आर्ट हिंदुस्तान में।
जो कि कैलकाटा, बॉम्बे और आपका मद्रास। तो बेसिकली यहाँ पर इन्होंने इन तीन जगहों पर स्कूल्स खोले थे इंडिया में, आर्ट स्कूल्स। एक लाहौर में था सर, बाकी तीन हमारे हिंदुस्तान में थे।
जी।
और वो लोग मोस्टली विक्टोरियन जो पद्धति थी, आर्ट शैली थी, उसको बहुत प्रचलित करते थे। वह उनका मानना ये था कि जो आर्ट फॉर्म ब्रिटिशर्स को पसंद है या जिसकी उनके उस क्षेत्र में डिमांड है, वो उस प्रक्रिया उस प्रक्रिया को बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करते थे। तो ये तभी से चलता आ रहा है सर, ब्रिटिश काल से।
जी, तो इस आज के जो चैप्टर है उसमें हम क्या-क्या, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या-क्या समझने वाले हैं, क्या-क्या सीखने वाले हैं?
जी सर। जी सर, तो आज जो हम समझेंगे सर, एक तो हम ये जानेंगे कि कौन-कौन से बहुत से आर्टिस्ट उस दौरान रहे हैं, उसके अलावा उन आर्टिस्ट ने क्या-क्या अपने आर्ट फॉर्म्स में योगदान दिया है, किस तरह से प्रिंट मेकिंग आया, आज की डेट में प्रोग्रेसिव आर्ट कैसे और इवॉल्व हुआ, और उसके बाद सर कुछ प्रश्न होंगे जिससे बच्चों को और क्लैरिटी आ जाए।
जी। बिल्कुल।
तो सर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब ब्रिटिशर्स ने हमारे यहाँ स्कूल की स्थापना करी, तीन स्कूल्स खोले उन्होंने अलग-अलग जगहों पर, उस टाइम पे हमारे यहाँ बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट जो था वहाँ पे कुछ हमारे आर्टिस्ट ऐसे थे जो चाहते थे कि हम अपनी इंडियन आर्ट फॉर्म को आगे लाएं, जिसमें से कि अबिंद्रनाथ टैगोर, ई बी हवेल, इन्होंने 1919 सदी में एक इवोल्यूशन कह सकते हैं या रिवॉल्यूशन कह सकते हैं, उन्होंने एक आयोजन किया इस तरह से जिससे कि हम हमारे हिंदुस्तानी आर्ट फॉर्म्स को आगे बढ़ा चढ़ा सके। उस ही दौरान उन्होंने जो हमारी बहुत ही माननीय, जिसको हम मानते हैं, शांति निकेतन यूनिवर्सिटी के अंदर एक कला भवन करके एक ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी, उन्होंने इसको बनाया जिसमें इंडियन आर्ट फॉर्म्स को उन्होंने प्रोत्साहित किया। उसके अलावा सर जो बंगाल स्कूल था उनका मोस्टली जो काम था वो ये चाहते थे कि इंडियन आर्ट फॉर्म को ही हम ज़्यादा आगे चलाएं और ब्रिटिशर्स की जो पद्धति है उसको हम कम से कम यूज़ में लाएं। सर इसमें सबसे पहले मैं बात करूंगी जो हमारे कुछ आर्टिस्ट रहे हैं इस दौरान, बहुत ही फेमस आर्टिस्ट रहे हैं जिन्होंने हमारे हिंदुस्तानी जितनी आर्ट शैली है उनको प्रोत्साहित किया। सबसे पहले आते हैं गणेंद्र नाथ टैगोर जी, जिन्होंने, मैं सर बहुत संक्षिप्त में ना जाके थोड़ा आपको ऐसे बताऊंगी ताकि हम मैक्सिमम चीज़ें कवर कर सकें। इन्होंने बेसिकली सर जो हमारी घन, जिसको हम कहते हैं, घन का अर्थ होता है जिसमें हमारी लाइंस और ज्योमेट्रिक शेप्स को लेकर के हम आ, कोई भी आकृति बनाते हैं, तो गगेंद्र नाथ जी ने उसको हम कहते हैं क्यूबिक, तो उसको लेकर के उन्होंने उस आर्ट फॉर्म को स्थापित किया था। ये बहुत ज़्यादा इंस्पायर थे पैब्लो पिकासो से, जो कि एक आर्टिस्ट रहे हैं, स्पेन के बहुत ही फेमस आर्टिस्ट हैं। हूबहू उनकी प्रतिक्रियाएं उन्होंने नहीं बनाई, लेकिन डेफिनेटली उन्होंने अपने स्टाइल को वहाँ पे इवॉल्व किया। तो गदेंद्र नाथ टैगोर जी जो थे वो क्यूबिक यानी कि घन की आकृतियाँ बनाते थे। इसके अलावा रविंद्रनाथ टैगोर जी की अगर हम बात करें, सभी इनको बहुत अच्छे से जानते हैं सर, बहुत ही हमारे हिंदुस्तान के प्रसिद्ध कवि रहे हैं।
इन्होंने हमेशा से अपने आर्ट फॉर्म को डुअल तरह से प्रेजेंट किया है। जब ये अपनी कविताएं लिखते थे तो वह अपनी कविताओं को डूडलिंग के माध्यम से, यानी कि किसी ना किसी आकृति के माध्यम से दर्शाने की कोशिश किया करते थे। और ये बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर थे अजंता, मुग़ल और पहाड़ी पीरियड के टाइम से। तो जब भी आप इनके कोई भी पेंटिंग्स देखेंगे तो उसमें आपको डूडलिंग दिखेगी। डूडलिंग में होता है कि बहुत ज़्यादा स्पष्ट रूप से आपको आकृति समझ में नहीं आती है, बट जो कहना चाह रहा है आर्टिस्ट वो आप समझ सकते हैं। इसके बाद सर हम बात करेंगे नंदलाल बोस जी की। आ, सर इन्होंने 1921 में बंगाल का जो हमारा स्कूल था वहाँ पे इन्होंने ज्वाइन किया और ये अबिंद्रनाथ टैगोर जी के बहुत अच्छे स्टूडेंट रहे। और इनका एक एक्सप्रेशन था जो कि थोड़े ब्राइट कलर्स में ये काम करना पसंद करते थे। आ, सर इसके बाद हम बात करते हैं आपके विनोद बिहारी मुखर्जी की और राम किंकर जी की। सर इन्होंने दोनों ने ही सराउंडिंग्स को लेकर के काम करना चाहा, जो हम लोग रियल लाइफ में जो चीज़ें देखते हैं, जो हमारे रियल लाइफ में चीज़ें होती हैं, चाहे वो हम आ, पेड़ ले लें या हमारे एनवायरनमेंट में सराउंडिंग्स में हम फूल पत्ते ले लें, उसको लेकर के इन्होंने काफ़ी काम किया। और एक सांथाल करके ट्राइब है जो कि शांति निकेतन के पास में है, वहाँ के जो प्रवासी थे उनसे इंस्पायर होकर के इन्होंने भी बहुत सारा सर काम किया है। सर विनोद बिहारी जी मुखर्जी की एक बहुत ही सुंदर प्रतिमा आप देखेंगे यहाँ पे मैंने एक दर्शाई है। वो बेसिकली काम करते थे हमारे जितने मध्यकाल में जो संत हुए हैं उनको लेकर के उन्होंने काम किया है। बहुत ही सुंदर तरीके से तो वो रामायण महाभारत को दर्शाते थे। इसके अलावा कबीर और तुलसीदास जी के जो विचार थे वो उनको भी इसमें बहुत सुंदर तरीके से दर्शाया करते थे। विनोद बिहारी मुखर्जी का ये अपना एक स्पेशल, जिसको कहेंगे कि एक उनका स्पेशल यूएसपी था उस टाइम का। राम किंकर जी सर, जैसे मैंने आपको बताया, संथाल फैमिली जो कि नियर बाय रहती है शांति निकेतन के, उस प्रवासी से बहुत इंस्पायर थे। तो वहाँ पे सर उन्होंने एक नया एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने क्या किया, एक प्रतिमा थी, उस प्रतिमा में उन्होंने कंटेम्प्रेरी आर्ट को जोड़ा, जिसमें उन्होंने सीमेंट और स्टोन्स जो कंक्रीट होता है उसको मिला करके उस प्रतिमा को एक बहुत ही बेहतरीन रूप दिया। आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने वो एक पिक्चर कोशिश करी है दिखाने की कि बच्चे देख पाएँ उसको। और यह प्रतिमा ऐसी थी कि इसको कोई हाथ से छू कर के भी पता लगा सकता है कि इसकी आकृति क्या है, क्योंकि इसका जो एब्स्ट्रैक्ट है, मटेरियल है, वो काफ़ी ही कंक्रीट है। जेमिनी रॉय काफ़ी फेमस नाम है सर हमारे हिंदुस्तान में जेमिनी रॉय का। इन्होंने कैलकाटा स्कूल ऑफ आर्ट से काफ़ी कुछ सीखा है और इनके भी जो कलर्स थे बहुत ब्राइट थे। और इनका मानना ये था सर कि हमारे जितने भी चीज़ें हैं, कलर्स हैं, जितने भी चीज़ें कलर्स, जितने भी कलर्स हैं सर, वो चाहते थे कि हम उनको खुद से बनाएं, so they can make their own colours through leaves, natural products and it will give a different effect to you. और वो बहुत ही ब्राइट कलर्स शो करता है। तो जैमिनी जी का ये एक बहुत ही आ, उनकी विशेषता थी सर।
उनकी अपनी विशेषता थी।
आप अगर
और और अगर इन जो अब तक हमने देखा, जितने नाम आपने दिखाए, उन नामों में जो भी कलाकृतियाँ हमने देखी, वो सारी कहीं ना कहीं उस दौर की कहानी या उस दौर का इतिहास भी हमें बताती हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर,
तो एक तरह से जो जब हम पढ़ रहे हैं आधुनिक भारतीय कला का इतिहास या आधुनिक भारतीय कला के बारे में, तो कला जो प्राचीन समय में, प्राचीन मतलब आज वर्तमान है, वर्तमान से पीछे का जो भी है वो पुराना है, तो उसको प्राचीन हम कहते हैं।
बिल्कुल
तो वो जो समय की कलाएं हैं या कलाकृतियां हैं, वो अपने समय की सामाजिक स्थिति, सोच, विचार, सब कुछ हमें वो कला के माध्यम से पता चलता है।
बिल्कुल सर,
जी मैम।
बिल्कुल सर, उनका यही पर्पस होता था कि हम आम जनता को आ, अपनी कला के द्वारा प्रेरित कर सकें।
जी जी।
तो जैमिनी जी ने चाहा कि they can use vegetables and fruits just to make the colours to give a natural effect to their paintings.
Ji.
Sir ये बहुत ही uh, uh, सुंदर प्रतिमा आप देख रहे हैं यहाँ पे, बहुत ही सुंदर एक चित्र है। अमृता शेरगिल जो कि हमारे हिंदुस्तान की जानी मानी एक आर्टिस्ट हैं, बहुत कम समय में, कम छोटी उम्र में ये चल चले गए थे, तो काफ़ी काम इनका रह गया मुझे लगता है, हम इनका और अच्छा काम देख सकते थे।
जी।
सर ये बेसिकली हाफ हंगेरियन इनको कहा जाता है क्योंकि ये इंडियन, हाफ इंडियन थी, हाफ ये हंगरी से थी, क्योंकि इनके जो पिताजी थे वो इंडियन थे और जो माताजी थे and she is from Hungary. So uh, she always tried to incorporate the uh, Indian art form and the European art form. तो इनके आर्ट फॉर्म्स में आपको दोनों का एक अमेलगमेशन मिलेगा, इंडियन आर्ट फॉर्म का और यूरोप यूरोपियन आर्ट फॉर्म्स का।
जी।
और सर इसके बाद हम बात करेंगे एक बहुत ही सुंदर आप यहाँ पे स्कल्पचर देख पा रहे हैं जो कि प्रदोष दास गुप्ता जी के बनाया हुआ है and it is I think situated in one of the art gallery in India and the name of this sculpture is Twins Bronze. बहुत ही फेमस है ये, तो आप, आप लोग कभी भी गूगल भी कर सकते हैं इसके बारे में डिटेल के लिए। तो इन्होंने सर बेसिकली इस आर्ट फॉर्म को प्रोड्यूस किया, not only colours, they can produce things with other material also. So sculpture is a part of that that art form.
Right.
Sir यहाँ पे आप प्रिंट मेकिंग देख पा रहे हैं, ये एक प्रिंट मेकिंग का चित्र है।
जी।
बेसिकली इसके पीछे एक बहुत स्टोरी है बड़ी। सर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान बंगाल में एक बहुत ही गंदा सूखा पड़ा था, जिसके कारण मैक्सिमम लोग they have to shift to the rural areas to urban areas and that time जितना भी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस था वो बहुत ज़्यादा हाई पावर में था।
जी।
सो, वहाँ पर हमारे दो ऐसे आर्टिस्ट थे जो बहुत उभर कर के आए, Chitto Prasad and Somnath Hore. That time the जो भी हमारी कम्युनिस्ट पार्टी थी पार्टी थी they have requested to Chitto Prasad ji that he has to go to the areas जहाँ पर भी वो बंगाल के लोग शिफ्ट हुए हैं, उनकी जो दशा है, he has to show that दशा into the pictures. So later on एक बहुत ही सुंदर प्रतिमा उन्होंने बनाई, in fact series of paintings था जिसमें जिसको कहा जाता है हंग्री बंगाल।
जी।
तो सर ये इसी नाम से आगे बहुत प्रचलित हुआ हुआ हंग्री बंगाल।
जी, जी, जी। बंगाल का अकाल पूरी दुनिया में फेमस हुआ था और इस दौरान हज़ारों की तादाद में लोग भूख की वजह से प्राण गंवा रहे थे।
जी सर, जी सर,
और आनंद मठ अगर पढ़ें बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की तो उसमें पूरा बंगाल के अकाल का पूरा विवरण है और बहुत ही भयावह है वो, उसको पढ़।
पूरा विवरण है, भयावह है सर, बिल्कुल है सर।
जी।
और चित्तो प्रसाद जी ने बहुत ही beautifully he has depicted all the situations into his pictures.
Right. और कहते हैं कि एक तस्वीर जो है हज़ार शब्दों से ज़्यादा कह जाती है, तो इसीलिए इन चित्रों का उस दौर में बहुत इम्पोर्टेंस था, बहुत महत्व था कि ये एक चित्र के माध्यम से बहुत कुछ बयां कर जाते थे कलाकार।
बिल्कुल सर। जी सर, जी सर। प्रिंट मेकिंग में अगर आप कोई प्रश्न करना चाहें और हमारे दर्शक अगर कुछ और जानना चाहें कि प्रिंट मेकिंग होता क्या है, तो मैं थोड़ा सा उस तरफ भी आ,
जी, जी। अगर दर्शकों, अगर आपके मन में प्रिंट मेकिंग को लेकर क्या है प्रिंट मेकिंग और क्यों इसको पढ़ाया जाता है, क्या इम्पोर्टेंस है, अगर आपके मन में कुछ प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं। मैम यहाँ पर हैं और इस सेशन के दौरान आपके प्रश्नों का उत्तर भी देंगी। जी।
जी सर। सो प्रिंट मेकिंग मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। प्रिंट मेकिंग एक वो आर्ट फॉर्म था जिसमें we have to make some bulk pictures in a very small span of time. So आप लोगों ने सांचे देखे होंगे, जैसे ब्लॉक प्रिंटिंग आज की डेट में बहुत ज़्यादा प्रचलित है। सो प्रिंट मेकिंग का जो ब्लॉक मेकिंग का हम कहें एक की प्रचलन था, वो प्रिंट मेकिंग के टाइम से स्टार्ट हुआ था, जो कि चित्तो प्रसाद जी ने वहाँ से और सोमनाथ होरे जी ने जिसको स्टार्ट किया था। तो ब्लॉक प्रिंटिंग अब हमारा यहाँ तक आ गया है, जो कि स्टार्ट हुआ था प्रिंट मेकिंग से। So it is about the सांचा, the blocks and the colours. We have to put some colours on the blocks and then do the printing on a surface.
आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 12 पर आज का सेशन है Fine Arts, और Fine Arts में आप आधुनिक भारत का इतिहास या आधुनिक भारतीय कला के बारे में आप सीख सुन रहे हैं, जान रहे हैं। आधुनिक भारतीय कला में अब तक आपने देखा, मैम ने बताया आपको बड़े-बड़े कलाकारों के नाम आपने सुने और उनके काम के बारे में जाना। तो किस तरह से ब्रिटिश राज्य में, ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान किस तरह से भारतीय कला को, जैसा कि मैम ने शुरुआत में ही कहा कि भारतीय कला को उनको लगा कि शायद भारत के लोगों से ज़्यादा बेहतर ढंग से कलाकृतियों को वो दिखा सकते हैं, वो प्रदर्शित कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। और शांति निकेतन में कला भवन का जब निर्माण हुआ, कला भवन के माध्यम से वहाँ पर लोगों ने ये समझा कि अगर विदेशी लोग हमारी जो कला है या हमारी जो संस्कृति है उसको कला के माध्यम से, कलाकृतियों के माध्यम से दिखाएंगे तो शायद उसमें वो इंडियननेस, वो भारतीयता नहीं होगी। तो इसलिए उन्होंने पूरा प्रयास किया। और अभी मैम आपसे बता रही थी प्रिंट के प्रिंटिंग के बारे में, प्रिंट मेकिंग के बारे में।
प्रिंट मेकिंग, जी सर।
तो प्रिंट मेकिंग क्या है इसको थोड़ा सा आप समझ लीजिए, और आपके मन में कुछ प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं चैट बॉक्स में, यूट्यूब पर NCERT OFFICIAL में, या फिर फ़ोन नंबर और ईमेल एड्रेस आपको हमने बता ही रखा है, इसके ज़रिए भी। जी मैम।
जी सर। सो प्रिंट मेकिंग जैसे मैंने बताया कि it's a part of block printing. Block printing का कह सकते हैं कि इनिशिएशन प्रिंट मेकिंग से ही हुआ था। In this particular method you have to take some blocks, put some colors on the surface and then uh, place it on a surface wherever you want. So हमने जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत तरह के uh, आज की डेट में आपके प्रिंट uh, मेकिंग से रिलेटेड सामान मिलते हैं, बेड शीट्स मिलती हैं, and it is very easy to use and it is very beautiful because जो कलर्स होते हैं those are the natural colours. So उसके बाद सर हम बात करेंगे,
जी।
Sorry just give me second sir, यहाँ पर हमारी प्रिंट मेकिंग आ जाती है। उसके बाद हम अगर देख पाएँ तो बहुत ही इवॉल्व होती रही है आर्ट फॉर्म हमारी ब्रिटिश टाइम से लेकर के आज तक भी। तो हमारे प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट का पार्ट आ जाता है सर यहाँ पे।
राइट।
तो प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट सर हमारे बेसिकली जो थे उन लोगों ने मिलकर के एक ग्रुप फॉर्म किया था। वो ग्रुप जो था वो बॉम्बे में स्टार्ट हुआ था, जिसमें कि जो उनके फाउंडर थे वो सूजो सूजा करके थे, जिन्होंने इसका नेतृत्व किया था। And the members of this progressive group is M F Husain, K H Ara, S A Bakre, A H Gade and S H Raza. So technically जो ये ग्रुप था सर, ये पाँच छः लोगों का एक ग्रुप फॉर्म हुआ था, जिसमें इन्होंने इंडियन आर्ट फॉर्म को और ज़्यादा एडवांस या और ज़्यादा इवॉल्व किया था। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ जो फाउंडर रहे हैं सूजा, वो बेसिकली इंडियन ब्यूटी, हमारी विमेन इंडियन ब्यूटी को डिपिक्ट करते थे। तो उन्होंने हमेशा से इंडियन विमेन को एक न्यूड आर्ट फॉर्म में कन्वर्ट किया और जो हमारा प्रोपोर्शनेट होता है एक फिगरेटिव आर्ट फॉर्म का, उन्होंने उसको थोड़ा डिसबैलेंस करके शो किया था। हालांकि उनकी पेंटिंग्स काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ भी की गई लोगों द्वारा, बट फिर भी सर उनका काम आज तक सराहनीय रहा है, सराहनीय रहा है। इसके बाद सर हम बात करेंगे एम एफ हुसैन जी जी की।
जिनको मुझे लगता है कि कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। इन्होंने हमारे पूरे हिंदुस्तान के इस आर्ट फॉर्म को पूरे विश्व में नाम करवाया है। और ये सिर्फ basically not only fine arts, ये हर तरह का आर्ट एंड क्राफ्ट भी इवॉल्व कर कर अपनी पेंटिंग्स को बनाया करते थे सर। एम एफ हुसैन जी का ये एक बहुत स्पेशलिटी रहा है शुरू से कि डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स को they have to amalgamate all the art forms and then create something new.
जी।
So मैं जो जितना जान पाई हूँ अभी तक सर, मुझे लगता है कि ब्रिटिश टाइम से लेकर के आज के प्रोग्रेसिव टाइम तक जितने भी आर्टिस्ट हैं वो हमेशा इंस्पायर होते हैं throughout our environment, throughout the situations. So it's up to us how we depict our emotions into paintings. So everybody is an artist over here. Anybody can make anything. Anybody can uh, uh, like uh, draw something which is inside their uh, inside their thinking process, inside their thoughts. So it is important to depict that.
Right. तो निश्चित तौर पर जो हमारे विचार होते हैं, जिस तरह से हम सोचते हैं और हमारे आसपास का जो वातावरण है वो हमारे, चाहे वो लेखनी है, कवि है तो उसकी कविता में, और कहानीकार है तो उसकी कहानी में, जैसे आप अगर किसी ऐसे कहानीकार को पढ़ें जो पहाड़ों पर रहता है तो निश्चित तौर पर उसकी कहानियों में पहाड़ों की झलक, वो पहाड़ों की सुंदरता और वहाँ का वातावरण, वो सब कुछ झलकता रहेगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर,
और कोई अगर राजस्थान का कवि होगा तो उसके अंदर वो राजस्थान की जो जीवन शैली है, राजस्थान का जो शाही अंदाज़ है, वो उसकी भी झलक मिलेगी। कोई बंगाल का रहेगा तो उसमें बंगाल की झलक मिलेगी। तो इसी तरह से कोई कलाकार होता है तो उसके जो मनोभाव हैं, जो विचार हैं, उसकी कला में वो विचार निश्चित तौर पर झलकते हैं। और मैम ने बिल्कुल ठीक कहा कि हम सभी में कुछ न कुछ कला छिपी होती है और हर हर किसी में क्रिएटिविटी होती है, बस उसे पहचानने की ज़रूरत होती है। अगर आप के अंदर ये कला के प्रति प्रेम है या कला के प्रति रुचि है और आपके अंदर उसके गुण हैं। कुछ लोग होते हैं कि उनके हाथ बहुत साफ़ होते हैं, बहुत नीट एंड क्लीन होते हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल,
कोई भी शेप अगर बनाना है, छोटे छोटे बच्चों को देख लीजिए, कभी कभी स्कूल में जो बच्चे बनाते हैं तो बहुत ही नीट एंड क्लीन होता है, और उसमें भी बना जो बच्चे ड्रॉ करते हैं उसमें भी एक संदेश छुपा होता है।
बहुत नीट, बिल्कुल। जी सर,
तो ये ऐसी कला को, ऐसी कला या निपुणता जिन बच्चों में है उसको बढ़ावा दिया जाना चाहिए। मैम, इंक्लूसिव क्लासरूम में जिसमें हर तरह के बच्चों को बैठाया जाता है, पढ़ाया जाता है, उसमें कई स्पेशल नीड के बच्चे होते हैं जिनको सुनने में भी थोड़ी दिक्कत होती है।
जी सर,
उनके लिए साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर जैसे मधु आज इंडिकेट कर रही हैं, बता रही हैं साइन लैंग्वेज के माध्यम से कि कैसे वो पढ़ सकते हैं।
जी सर।
कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको देखने में थोड़ा सा दिक्कत होती है, तो उनके लिए आधुनिक कला को पढ़ना क्या इसकी इसके लिए क्या हो सकता है, किस तरह से पढ़ सकते हैं?
बिल्कुल। बिल्कुल सर। सर मुझे मेरा मानना ये है कि जो आधुनिक कला है वो हमारे इंक्लूसिव जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। बिकॉज़ सर यहाँ पे हम लिमिट नहीं करते हैं अपनी चीज़ों को, यहाँ हम लिमिटलेस हैं। हम चाहे मटेरियल की बात करें या हम किसी उस पर्टिकुलर चीज़ को बनाने के प्रोसेस की बात करें। अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल आप बच्चों को कुछ भी मटेरियल दे दीजिए एज़ पर their need, अगर जिस तरह का बच्चा है आप उसको उस तरह का मटेरियल दे दीजिए sir, I am damn sure कि बच्चा कुछ ना कुछ ज़रूर क्रिएट करेगा, क्योंकि जो थिंकिंग प्रोसेस है वो बहुत ही शार्प है आज की जनरेशन का, और भी ज़्यादा एडवांस है, और वो जो भी बनाएगा वो ऐसा बनाएगा जो कि आने वाले टाइम पे कहीं ना कहीं आप उसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो बच्चे हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल ओरिएंटेड हैं आज की डेट में, चाहे वो किसी भी जनरेशन किसी भी क्लास के आप बच्चे ले लीजिए, तो इट किसी भी स्कूल के सर।
राइट। किसी भी क्लास के और किसी भी स्कूल के और किसी भी रीजन के। लेकिन एक चीज़ है जो इस समय बच्चों में बहुत ध्यान देने वाली है, चाहे स्कूल की बात करें या पेरेंट्स की बात करें, वो है कि बच्चों का फोकस डाइवर्जन, उस पर थोड़ा फोकस करना पड़ेगा कि उनका ध्यान केंद्रित रहे किसी एक चीज़ पर ही, ताकि अगर उनमें कला है, अगर उनमें कविता लिखने की कला है, अगर उनमें कहानी लिखने की कला है, या फिर कोई भी किसी भी क्षेत्र में उनकी महारत है, गणित मैथ्स में है, साइंस में है, तो उस पर वो फोकस्ड रहें ताकि अपने क्षेत्र में वो आगे अच्छा कर सकें।
बिल्कुल सर। फोकस करें, बिल्कुल सर। बिल्कुल सर। सर परफॉर्मिंग आर्ट जो है वो एक बहुत ही अ, सुंदर ज़रिया है अपनी चीज़ों को जनता तक पहुंचाने का, अपने इमोशंस को बाहर लाने का। और art is a form, it is a therapy basically, so we can use art as an as an therapy. और मुझे लगता है हर स्कूल में बच्चों के पास ये आर्ट थेरेपी के सेशंस होने चाहिए, जहाँ पे बच्चों को बिल्कुल फ्री कर दिया जाए, जहाँ पर सिर्फ उन्हें मटेरियल प्रोवाइड किया जाए and as per their choices they can pick stuff and make something new. This is the only way we can increase this आधुनिक कला को हम जो कहना चाहते हैं,
जी, तो आधुनिक कला के अंतर्गत बच्चों में रचनाशीलता यानी क्रिएटिविटी को अगर हमें और ज़्यादा कह सकते हैं बढ़ावा देना है, इन्वॉल्व करना है, तो आपने बताया बहुत अच्छे शब्द हैं, बहुत अच्छा टर्म है ये आर्ट थेरेपी।
इन्वॉल्व करना है। बिल्कुल सर।
और इसके माध्यम से बच्चों का जो कई बार होता है कि लगातार क्लासेस चल रही हैं सुबह से लेकर दोपहर तक, और पढ़ते पढ़ते बच्चे थोड़ा सा दिमाग उसमें उलझा हुआ है, मोनोटोनस हो गया है, तो ये जो आर्ट थेरेपी है इससे वो जो एक एक रूपता है, मोनोटोनी है, वो ब्रेक होगी और उनमें जो क्रिएटिविटी है और हो सकता है जो इस दौरान उन्होंने सीखा है उसको उकेर दें, या सीखने के दौरान जो उनके दिमाग में चल रहा था उसको अपनी आ, कला के माध्यम से उकेर दें।
मोनोटोनस हो गया है, राइट। बिल्कुल सर।
जी,
जी सर।
तो आप, आपका सेशन में कुछ और कहना है आपको भारतीय कला के बारे में, आधुनिक भारतीय कला के बारे में हमारे बच्चों से?
बस सर यही कहना चाहूँगी कि जो हमारा इंडियन आर्ट फॉर्म है वो बहुत रिच है, तो हमें उसको संभाल के रखना चाहिए।
जी।
जो प्रिमिटिव टाइम से हमारी आर्ट फॉर्म्स चलती आ रही हैं उसको भी हमें अध्ययन करना चाहिए, यानी कि हमें उसको भी स्टडी करना चाहिए, because those are the base of our art forms. हम कितना भी ज़्यादा एडवांस हो जाएं बट हमारी जो बेस है वो वहीं से चल कर के आ रही है, तो उनको ना भूलें। न्यू टेक्निक्स, न्यू चीज़ें आप क्रिएट करें, बट बेस उन्हीं को मान करके चलें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर। और मैं ये चाहूँगी कि बच्चे ज़रूर इस आर्ट थेरेपी को अपने जीवन में लाएं, सो that ये इनके प्रोफेशनल और इनके पर्सनल जो जर्नी है इनकी, उसको ईजी करेगा।
जी, बिल्कुल सही बात कही आपने। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि हम कला के बारे में बात कर रहे हैं और आप अक्सर अखबारों में पढ़ते होंगे, समाचार चैनलों में सुनते होंगे, देखते होंगे, कई बार आर्ट गैलरीज़ का एग्जीबिशन होता है। तो इस तरह के जो एग्जीबिशंस होते हैं उसमें पेरेंट्स को अगर छुट्टियों का समय है तो बच्चों को लेकर जाना चाहिए और अलग-अलग कलाकारों की कृतियाँ जो वहाँ पर डिस्प्ले की जाती हैं, एग्जीबिशन में प्रदर्शित की जाती हैं, उनको दिखाना चाहिए, ताकि कला के पीछे कई बार हमें लगता है कि ये क्या चित्र बना दिया है, लेकिन उस चित्र के पीछे एक सोच होती है, एक विचार होता है, एक थॉट प्रोसेस होता है, उसमें कलर कॉम्बिनेशन क्यों इस तरह का इस्तेमाल किया गया है, उसकी ड्राइंग में इस तरह की आकृति क्यों बनाई गई है, तो उस सब के पीछे एक सोच और विचार होती है। और ये बच्चों में, बच्चों के विचारों को एक ठोस शेप देने में, आकार देने में मदद कर सकती है। स्कूल्स भी इस तरह के एग्जीबिशंस का आयोजन कर सकते हैं, अलग-अलग कलाकारों की कृतियों को ब्रेक में, जैसा आपने कहा कि आर्ट थेरेपी, इसी तरह से किसी दिन कोई एक दिन वो फिक्स कर सकते हैं जो आर्ट से रिलेटेड हो, और उस दौरान वो अलग-अलग कलाकारों की आकृतियों को या तस्वीर चित्रों को प्रदर्शित कर सकते हैं और उनके बारे में डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, है ना।
आयोजन कर सकते हैं, बिल्कुल सर, दर्शा करके, बिल्कुल दर्शा बात कर, बिल्कुल सर, बिल्कुल कर सकते हैं,
और बच्चों को भी ये कहा जा सकता है कि आप भी इसके आधार पर पेंटिंग या ड्राइंग कीजिए और आप कंपटीशन में हिस्सा ले सकते हैं।
पार्ट ले सकते हैं, बिल्कुल सर।
जी, तो होमवर्क की तरफ हम चलते हैं मैम। और जी।
जी सर। सर अ, कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर बच्चों के लिए लिखे हैं और जिससे कि मैं चाहती हूँ बच्चे ये क्वेश्चंस थोड़े से थ्योरेटिकल लगेंगे बट ये ज़रूरी है क्योंकि ये हमारा बेस है हमारी आर्ट फॉर्म का। तो बच्चों को अगर ये पता होगा तो उनके लिए आगे नया कुछ क्रिएट करने में ईजी हो जाएगा, क्योंकि जब बेस स्ट्रांग होता है then we can prepare something new. तो थोड़ा सा नॉलेज ले करके then we have to move forward for to create something new और to innovate something new. Research work के लिए थोड़ा सा नॉलेज और कंटेंट अगर हाथ में होता है तो रिसर्च वर्क अच्छा हो जाता है, मुझे लगता है। तो ये उसी का एक पार्ट है, it's like a research work for them.
राइट, तो होमवर्क में आप देख सकते हैं, आपको होमवर्क आपके लिए मैम ने तैयार किया है। At what time Hungry Bengal painting was created and by whom. इस आपने सेशन देखा है तो आपने सेशन अगर ध्यान से सुना और देखा होगा तो उसमें इसका आंसर दिया हुआ है। Who was the artist who does paintings while writing poetry, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। और इस, इसमें देखिए कि वो कविता कहते कहते भी ड्राइंग करते थे। What is print making, print making के बारे में मैम ने बहुत विस्तार से बात की है और प्रिंट मेकिंग आधुनिक भारतीय कला का एक बहुत अहम हिस्सा रही है और अभी भी है। Who was the founder of Calcutta group and why they have created this group. और अगला प्रश्न है, आखिरी प्रश्न है, in which cities the Britishers has open their art school and why. तो इन शहरों का नाम मैम ने बताया है और क्यों उन्होंने खोला था स्कूल ये भी बताया है। इसको आप ध्यान में रखें और इसके आधार पर इस, इन प्रश्नों का उत्तर दें। और उत्तर लिखने के बाद आपको भेजना कहाँ है हम आपको ये भी बता देते हैं। आपको अपना नाम लिखना है, अपने स्कूल का नाम लिखना है और कक्षा लिखनी है। साथ ही साथ आपको सेशन किस तारीख में आपने देखा और एक्सपर्ट का नाम लिखना है और हमें भेज देना है हमारे जो ईमेल एड्रेस है उस पर class twelfth D T S dot class twelfth at the rate C I T dot N I C dot I N पर। तो इसके साथ ही हम आपसे अनुमति लेना चाहेंगे आज के सत्र को यहीं समाप्त करने के लिए। हमारे साथ आज की एक्सपर्ट के तौर पर जुड़ी थी नेहा वर्मा मैम। मैम आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much sir for giving me this opportunity.
आप मानव आप मानव रचना यूनिवर्सिटी में मैनेजर हैं और साइन लैंग्वेज के माध्यम से आज का सत्र आप सभी को पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए, स्पेशल नीड्स के बच्चों को समझाने के लिए हमारे साथ स्क्रीन पर दिख रही थी मधु, जिन्होंने समझाया इस सत्र को। और इसके साथ ही आज का ये सत्र समाप्त करने की अनुमति चाहूँगा और एक ज़रूरी सूचना पाठ्य पुस्तकों के संबंध में आप सभी को दे दें। 2023 और 24 का पाठ्य सत्र चल रहा है और इस दौरान अगर आपने पाठ्य पुस्तकें नहीं ली हैं अपने सब्जेक्ट और क्लास की तो इसके लिए आपके पास ऑप्शंस अभी भी अवेलेबल हैं। आप विजिट कर सकते हैं NCERT के सेल्स काउंटर्स पर जो अवेलेबल हैं न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता और गुवाहाटी में। ये सेल्स काउंटर सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच सप्ताह के सातों दिन उपलब्ध रहते हैं और घर बैठे आप बुक्स ऑर्डर कर सकते हैं ऑनलाइन, आपके घर पर पहुंच जाएंगी। इसके लिए आपको विजिट करना है website N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N. और अगर आप पी डी एफ वर्जन डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जाइए N C E R T ई पाठशाला और दीक्षा की वेबसाइट्स या एप्लीकेशंस पर। और इसी सूचना के साथ, इसी जानकारी के साथ अब अनुमति दीजिए, लेकिन आप लगातार बने रहिए ई विद्या के साथ शिक्षा और जागरूकता के कार्यक्रमों के लिए। आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार।